sholay के कलाकारों की फीस धर्मेंद्र को 1,50,000 रुपये दिए गए, जबकि अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, जया बच्चन को कम। sholay उन फिल्मों में से एक है जो हर पीढ़ी के दर्शकों के दिमाग में बसी हुई है। रमेश सिप्पी द्वारा निर्देशित इस फिल्म में संजीव कुमार, धर्मेंद्र, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी और जया बच्चन रिलीज के दौरान बहादुरी जैसे सुपरस्टार थे। उनके सराहनीय अभिनय ने सिनेमा प्रेमियों पर एक अप्रतिम छाप छोड़ी। वैसे sholay के निर्माण के पीछे कई दिलचस्प कहानियां हैं। उनमें से एक है स्टार कास्ट की एक्टिंग फीस। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली इस फिल्म से अभिनेताओं ने कितनी कमाई की है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार sholay 3 करोड़ रुपये के बजट पर बनी थी। धर्मेंद्र को उनकी भूमिका के लिए 1,50,000 रुपये का भुगतान किया गया था और वे कलाकारों में सबसे महंगे अभिनेता बन गए। धर्मेंद्र के बाद संजीव कुमार दूसरे सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेता थे, जिन्होंने फिल्म से 1.25 लाख रुपये कमाए। भले ही अमिताभ बच्चन फिल्म में दूसरे नंबर पर थे, लेकिन उन्हें संजीव कुमार से कम भुगतान किया गया था। कथित तौर पर अभिनेता ने फिल्म के लिए 1 लाख रुपये कमाए। महिला सुपरस्टार्स की बात करें तो फिल्म में बसंती की भूमिका निभाने वाली हेमा मालिनी को 75,000 रुपये मिले, जबकि राधा की भूमिका निभाने वाली जया बच्चन को सिर्फ 35,000 रुपये मिले, जो कलाकारों में सबसे कम भुगतान पाने वाली अभिनेत्री हैं। सांभा की भूमिका निभाने वाले मैक मोहन को 12,000 रुपये, कालिया की भूमिका निभाने वाले विजू खोटे को 10,000 रुपये और इमाम साहब की भूमिका निभाने वाले ए के हंगल को उनकी भूमिका के लिए केवल 8,000 रुपये मिले। शानदार अभिनय और निर्देशन के अलावा sholay को इसके संगीत के लिए भी सराहा गया।